कि नमस्कार दोस्तों मैं रोहुन शमास वात करता हूं सभी का आपके अपने चनल जोतिशिन वास्तु में कैसे हैं आप सबी आज हम आपर बात करने वाले हैं थर्ड मार्च 2023 के बारे में 3 मार्च 2023 का ये दिन कैसे और ज़्यादा शांदार बनाना है कौन से अचुक उपाय करके आप इस दिन को और ज़्यादा पॉजिटिव और बहतरिन बना सकते हैं कौन से एंजल नंबर और और अफ़र्मिशन आज आपकी मदद कर सकते हैं कौन सा रहेगा गोल्डन विश्टाइम और साथ ही साथ कौन से वास्तू के साथ साथ आप अपने गर की परिशानियों को दूर कर सकते हैं सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में अंतक देखिएगा ताकि कोई भी चीज छूट ना जाए सबसे पहले देखिए तीन मार्च का जो दिन रहेगा शुकरवार का दिन रहेगा और आप सभी के लिए काफी जादा इंपोर्टन दिन यहां पर दिखाई दिता है आज के इस दिन में आप सभी को बहुत जादा बैलेंस करकर चलने की जरूत है आज आप ये मान के चल सकते हैं कि आपकी पॉजिटिविटी और आपकी नेगिटिविटी दोनों में तरह से फाइट है जहां पर कौन जीतेगा ये सिर्फ और सिर्फ आपके उपर है इसलिए आज के दिन में किसी भी तरह के नकारात्मक ख्याल अपने दिमाग में ना आने दें किसी भी तरह की नेगिटिविटी को अपने पास ना भटकने दें इस बात का विशेश दिया नखीगा जितना पॉजिटिव हो सकते हैं जितना पॉजिटिव चीजों को कर सकते हैं उतना करने की कुशिश करिएगा तो आप सभी के लिए अच्छा रहेगा किसी भी तरह की negativity आज आज आपको बड़ा नुकसान दे सकती है इस negativity से अपने आपको बचाने के लिए और अपने आपको positive environment में रखने के लिए आप सभी को आज ये विशेश उपाय करने हैं जो कि आपकी मदद करेंगे सबसे पहली चीज सूबे उठते ही आप सभी को क्या करना है अपने इच्ट देव को याद करना है जिसकी पूजा आप करते हैं आपको उन्हें याद करना है इस बात का विशेश द्यान रखिएगा उसके बाद जब भी आप अपने बिस्तर से नीचे आते हैं तो अपना सीधा पैर आगे रख करके और फिर अपना काम शुरू करिएगा मतलब की सीधा पैर आगे रख करके अपने दिन की शुरुवाद करिएगा आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे दिन की आने के तुरंत के बाद तुलसी के पौधे में पानी जरूर चड़ाईएगा और साथी साथ दिविलक्षमी की आरादना मालक्षमी जी की पूजा आप जरूर करिएगा ओम महालक्षमे नमह इस मंत्र का कम से कम 21 बार जाप जरूर करिएगा इससे आपको बहुत अच्छे पर जाएगा उनसे जितनी ब्लेसिंग्स ले सकते हैं आज ले लिजीगा क्योंकि आज के दिन में आपकी मदर की बोली गई एक एक चीज आपके लिए बहुत ही जादा शानदार हो सकती हैं साथी साथ आज के दिन में थोड़ा सा सेहत का ज्याना आप सभी को रखना है इस्पे को और लो बीपी और थाइरेट के पेशन्स को मैं जरूर करूगा कि थोड़ा सा चेत रहें अपने सेहत को लेकर के थोड़ा सा ध्यान रखें बहुत जदा लापर वही आपको बड़ा नुकसान पहुचा सकती हैं इसी के साथ साथ आज अपने सेहत को अच्छा रखना है अ अपने सीधे हाथ से अपने उल्टे हाथ की तीसरी उंगली ये वाली जो उंगली है इसको इस तरह से आप थोड़ा सा मलिएगा तीन से चार बार आप ऐसा करिएगा कुछ भी खाना काने की बाद और कुछ भी पानी पीने के बाद ये छोटी सी चीज़ करके देखिएगा इससे आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और आज के दिन में जितनी बार हो सके आप सभी क्या करें अपने सीधे हाथ से अपने उल्टे हाथ पर और अपने उल्टे हाथ से अपने सीधे हाथ पर आप हाथ का ये वाला हिस्सा जो है यहाँ पर थोड़ा सा इस क्या calculation लेकर क्या आता है उसको समझीगा आज 7, 6, 1, 3 बहुत ही जादा important number है बहुत ही जादा positive number है और आज का ये number आप सभी की spiritual growth को बढ़ाएगा आप सभी की जो family environment है उसको अच्छा करेगा और आप सभी के mind को पूरी तरह से balance करने का काम करेगा इसलिए आज का ये number आप सभी की लिए काफी जादा important रहने वाला है एक लाल कलर के paper पे इस number को लिख करके अपने पास रखिएगा पूरे दिन दिन खतम होने के बाद आप वो paper चाहे तो कहीं throw कर सकते हैं पानी में बहा सकते हैं choice इसमें आपकी है ये number आज के दिन में तीन से चार बार देखिएगा और लाल कलर के paper पे लिखिएगा ताकि वो red कलर का जो एक attraction है आज वो काफी जादा अच्छा रहेगा किसी विशेशकारी से अगर बाहर भी जाते हैं तो लाल कलर को साथ में रखिएगा आज के दिन बहुत ही जादा अच्छा रिजल्ट मिलेंगे और साथी साथ बिलकुल light cream color light blue color आज आप पहन सकते हैं आपको बहुत शानदा रिजल्ट मिलेंगे cream और थोड़ा सा yellowish color अगर आप यूज़ करें प्लीज affirmation my success is just around the corner या आपको बोलना है my success is just around the corner और या फिर आप इसको दूसरे शब्दों में भी बोल सकते हैं my success is about to knock the door मतलब कि मेरी जो सफलता है वो मेरे बहुत नस्दीक है या बस मेरे दरवाजे के बाहर ही कड़ी है और मुझे उसे grant करना है और जब आप ये चीज़ बोल रहे हैं जब आप अपनी success को remind कर रहे हैं तो success towards to what? शादी, बच्चे, जॉब, करियर, बिसनस, फाइनेंस या जीवन का कोई भी महत्रपुन काम जो आप पूरा करना चाहते हैं जिसके लिए आप effort कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं उसके बारे में आप बोलना शुरू करिएगा उसको सोचना शुरू करिएगा फिर देखिएगा कि result कितने जादा अच्छे आना शुरू हो जाते हैं चोटा सा उपाय है बट बहुत कारगर है बहुत ही ज़दा फाइदा देगा करके जरूर देखिएगा आज के दिन में गोल्डन विश्टाइम के अगर हम यहाँ पर बात करें तो गोल्डन विश्टाइम आपका रहेगा दोपर का समय एक बच कर पंदरा मिनट से लेकर के तीन बज़े तका समय काफी शांदार समय है इस समय में अगर आप कोई भी कारे करते हैं तो वो बहुत ज़दा पॉजिवटी लेकर क्या आएगा इस समय में आप अपनी परिशानियों को दूर करने के रास्ते खोजने की कोशिश जरूर करिएगा आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे आज के दिन में वास्तु में आप सभी को क्या करना है जिससे की गर परिवार के समस्याएं दूर हो और आप सभी को अच्छा मैसूस हो देखिया हम सभी चाहते हैं कि हमारे गर में खुशाली हो हमारे गर में अशान्ती होती है काफी बार गर में एक तरसे डर का माहूल बन जाता है परिवार के सदस्य ही गर के किसी कोने में जाने से डर जाते हैं काफी बार इतनी नाकारात्मक उर्जाएं हमारे गर में आ जाती है आप सभी से एक request करूँगा आज के पूरे दिन में सूबे के समय और शाम के समय जब भी आपको माकव मिल जाए या आप दोनों ही समय ये काम कर सकते हैं अपने गर में शंक अगर रखा हुआ है आप सभी ने तो शंक को गर के ब्रह्म स्थान पर खड़े हो करके जरूर बजाएगा और जितना लंबा आप जा सकते हैं बजाने की कोशिश करिएगा ये आपके लिए अच्छा रहेगा दूसरी चीज आप सभी को क्या करना है आज के दिन में आप सभी अगर शंक नहीं बजा पाते तो आप क्या करेंगे आप सभी गायत्री मंत्र आप सभी के पास अवेलेबल होगा आप सभी यूट्यूब पर चला सकते हैं मोबाइल में चला सकते हैं आज आपको क्या करना है गर के ब्रह्मिस्थान पे और गर के किचन में थोड़ी थोड़ी देर गायत्री मंत्र का जाप चलाना है थोड़ा सा लाउड चलाईएगा ताकि गर के हर कमरे तक उसकी आवास पहुंचे और गर के हर सदसे के कानों तक वो आवास पहुंचे सूबे क समय या शाम के समय या दोनों ही समय आप ये चीज आज करके देखेगा क्योंकि द्वनी में जो उड़्या होती है वह बहुत ज़्यादा पवित्रता देखने को मिलें गायतरी मंतर जब आप है आप क्या करेंगे अपने घर के जो में गेट हैं वहाँ पर जहां पर आपका घर का में गेट है वहाँ पर बहुत चुटकी भर मामूली सी हल्दी दोनों तरफ आप हलकल किसी छिड़क दीजेगा इससे आप सबी को बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे सो चोटी-चोटी चीजें हैं करके देखिएगा और फिर आपको पता चलेगा कि रिजल्स कितना अच्छा आता है उमीद करूँगा कि आज के दिन आपके लिए काफी शांदार रहेगा और आप बहुत अच्छे से इस दिन को इंजॉई कर पाएंगे इसके अलावा मैं आ रहा हूँ आपके अपने शहर पूना में और मुंबई में डिटेल्स आप सभी को स्क्रीन पर दिखाई दे रही हैं अगर आप उसे मिलना चाहते हैं अपनी कुर्ली का अनलेसिस करवाना चाहते हैं अपने जीवन को लेकर कि कोई भी बातचीत करना चा कर सकते हैं जरूर शेयर कर दीजिएगा धन्यवाद